loksabha chunav को लेकर भाकपा माले ने अपने तीनों सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। आरा से सुदामा प्रसाद, काराकाट से राजाराम और नालंदा से संदीप सौरभ को टिकट दिया गया है, जबकि अगियांव सीट पर होने वाले विधानसभा उपचुनाव में शिव प्रकाश रंजन को उम्मीदवार बनाया गया है। नालंदा सीट से टिकट मिलने के बाद संदीप सौरभ ने kashish news से बातचीत में कहा कि रोजगार और शिक्षकों की मांग पर हम चुनाव लड़ रहे हैं।
हम लोग जनसंघर्षों की पार्टी हैं। हम लोगों ने यहाँ जो थोड़े समय के लिए जो बिहार में आ, सरकार थी, जिस सरकार का हमने समर्थन किया, बावजूद इसके उस सरकार के खिलाफ जहाँ कहीं भी जनता के विषय थे, हम हमने जनता की आवाज़ बन करके सड़कों पर हम उतरे और हमने जनता की आवाज़ सरकार को पहुँचाई। तो हमारी पार्टी की जो सबसे मजबूत पहचान है, हम एक जनसंघर्षों की मजबूत आवाज़ हैं। और जो भाजपा के खिलाफ आज जो पूरे देश में माहौल बना है, हाँ, चाहे वो लोकतंत्र का सवाल हो, सांप्रदायिक सौहार्द का सवाल हो, रोजगार का सवाल हो, किसान का सवाल हो, हर मोर्चे पर सरकार फेल हुई है।
भाकपा माले की ओर से लोकसभा 2024 के चुनाव की घोषणा के साथ साथ इनके जो प्रत्याशी है उनकी घोषणा कर दी गई है और चार दिन पहले ही kashish news ने इस खबर को चलाया था, बस औपचारिक ऐलान बाकी था और आज औपचारिक ऐलान के साथ साथ संदीप सौरभ जिनका नालंदा से प्रत्याशी के रूप में आए हैं, हम इनसे बात कर लेते हैं। बहुत बधाई संदीप जी।
जी, आप सब लोगों को बधाई हो और इस बार हम लोग नालंदा मजबूती के साथ लड़ेंगे। इंडिया गठबंधन पूरे बिहार में लीड करेगा, जीतेगा और नालंदा में बड़े मार्जिन से हम लोग जीत दर्ज करेंगे।
अब अगला मुद्दा क्या होगा, क्योंकि बिहार में जब तक आप बिहार विधानसभा में थे,
जिन मुद्दों को हम लोग पहले से उठाते रहे उन सारे मुद्दे को लेकर के हम लोग चुनाव में जाएंगे, क्योंकि बिहार सरकार से जो उम्मीदें युवाओं को थी वो ये सरकार नहीं पूरी कर रही है। हम लोग जब महागठबंधन की सरकार थी तो रोजगार की बात हो रही थी, अब मंदिर मस्जिद की बात हो रही है, तो ये सब जनता देख रहा है, जनता इसका हिसाब करेगा। हम लोग चुनाव जीतेंगे।
अहम मुद्दा क्या होगा आपका?
अहम मुद्दा होगा जनता के सवाल, और सवाल जितने तरह के सवाल है, युवाओं का अलग सवाल है, किसानों का अलग सवाल है, शिक्षक लोगों का अलग सवाल है, सब सवालों को लेकर के हम लोग बढ़ेंगे।
तो सुना आपने कि जिस तरीके से कई सारे मुद्दे हैं, युवा, रोजगार, शिक्षक और किसान, सभी का मुद्दा है और इन सारे मुद्दे को लेकर के संदीप सौरभ संसद भवन तक जाएंगे और उनके मुद्दे को फिर से उठाएंगे। kashish news के लिए पटना से अंकिता सिंह।